नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education & News. आज हम बात कर रहे हैं Rajasthan university of health science के सत्र 2016 में आयोजित हुई BSC Nursing की परीक्षा के पेपर की। तो इस पेपर में किस प्रकार के प्रश्न आए हम एक एक करके समझ रहे हैं और हर एक प्रश्न से नया प्रश्न भी बना रहे हैं। तो दोस्तों ये टेस्ट सीरीज चल रही है और आज हम छठा पेपर सॉल्व कर रहे हैं। तो मैं आपको अलग अलग प्रकार की पेपर BSC Nursing की प्रवेश परीक्षा हेतु सॉल्व करवा रहा हूँ। तो आपसे एक छोटा सा निवेदन निवेदन है, एक छोटा सा सहयोग चाहता हूँ दोस्तों। आपके लिए मैं इतना प्रयास कर रहा हूँ, तो एक छोटा सा प्रयास आप भी कर दें कि ये जानकारी अधिक से अधिक बच्चों तक शेयर करें। हर एक स्टूडेंट कम से कम दस स्टूडेंट तक ये जानकारी ज़रूर भेजें, इतना आपसे निवेदन है। बाकी आपको हर एक तथ्य सही तरीके से समझाया जाएगा। सबसे पहले प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। सबसे पहला प्रश्न क्या है देखिएगा। सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित बयानों में से कौन सा रोग और टीकाकरण के संबंध में सही है, यानी टीकाकरण के लिए कौन सा पॉइंट सही है। तो देखिए, कुछ प्रोटोजोआ बड़े पैमाने पर उत्पादन हेपेटाइटिस बी के टीके के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो अरे भैया, प्रोटोजोआ का तो हेपेटाइटिस बी से कोई लेना देना ही नहीं है, तो ये तो गलत हो गया। फिर अगला है, सांप के काटने के खिलाफ सांप विषरोधक इंजेक्शन सक्रिय टीकाकरण का उदाहरण है। अरे भैया, आपने पढ़ा होगा सक्रिय और निष्क्रिय टीकाकरण। निष्क्रिय टीकाकरण में तो अपन बनी बनाई एंटीबॉडी शरीर में डालते हैं, सही बात है ना। और सक्रिय टीकाकरण में क्या होता है, सक्रिय टीकाकरण में एंटीजन शरीर में डालते हैं और फिर एंटीबॉडी हमारा शरीर खुद सक्रिय होकर बनाता है। जैसे अभी जो कोरोना का टीका लग रहा है, ये सक्रिय प्रतिरक्षाकरण है। तो भैया सांप में हमेशा निष्क्रिय प्रतिरक्षीकरण किया जाता है, तो ये भी गलत हो गया। देखो याद रख लेना, सांप काटता है तब, और एक और बीमारी है डिप्थीरिया, ठीक है ना, याद रखें आप, सॉरी टिटेनस, टिटेनस और सर्पदंश, इन दोनों के विरुद्ध किस प्रकार का टीकाकरण, निष्क्रिय, याद रखना, एंटीबॉडी चढ़ाते हैं शरीर में। अब पॉइंट सी, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट क्षतिग्रस्त हो जाए तो शरीर में एक रोगजनक के खिलाफ एंटीबॉडी नहीं बनेगी। बोलो भाई, सही बात है गलत बात है? अरे भैया, जब शरीर में बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट दोनों ही काम करना बंद कर दे तो एंटीबॉडी बनेगी कैसे? क्योंकि एंटीबॉडी बनाने में कौन सी लिम्फोसाइट भाग लेती है? एंटीबॉडी बनाने में बी लिम्फोसाइट भाग लेती है। अब अगर बी लिम्फोसाइट ही नहीं रहेगी तो एंटीबॉडी बनेगी कैसे? ये पॉइंट सही है, बाकी सारे गलत है दोस्तों। ठीक है, अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला जो प्रश्न है वो देखिए क्या है।
अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा जानवरों में से एक एक ही समय में शाकाहारी या मांसाहारी एक ही पारिस्थितिकी तंत्र में हो सकता है? मतलब इनमें से ऐसे जीव का चुनाव करना है आपको कि जो एक प्रकार से एक पारितंत्र में दोनों में से किसी एक प्रकार के भोज्य पदार्थ को ग्रहण करता है, या तो पूरी तरह से शाकाहारी है और या मांसाहारी है। तो देखो दोस्तों, यहाँ पे गिद्ध नहीं हो सकता, मेढक भी नहीं हो सकता, क्योंकि मेढक का तो एक पारितंत्र है ही नहीं, ये तो जलीय पारितंत्र में भी रहता है, स्थलीय पारितंत्र में भी रहता है। नाग भी नहीं हो सकता, ठीक है ना। तो इसमें कौन होगी? ये जो नॉर्मल हमारी जो घरेलू चिड़िया होती है ना, गोरैया, वो इसका उदाहरण कह दो या जो भी कहो आप। अगला पॉइंट है, अगले प्रश्न पे आ जाओ। देखो अब इस प्रश्न का आंसर आप खुद सोच लो और हो सके तो कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हो। देखो प्रश्न है, निम्नलिखित अध्ययन की जिस पर आनुवंशिक सामग्री के रूप में डीएनए के स्पष्ट सबूत उपलब्ध है। तो देखिए इस प्रश्न में यह कहा गया है कि ऐसी आनुवंशिक सामग्री जिसमें किसी बाह्य डीएनए के सबूत मौजूद है। देखो अमीबा, ये तो अपने आप में एक स्पेसिफिक जीव की बात की गई है। ये बैक्टीरिया एक स्पेसिफिक कोशिका है। वायरस एक तरह से नॉन लिविंग है। बैक्टीरियल वायरस, देखिए बैक्टीरियल वायरस का मतलब क्या हुआ? बैक्टीरियल वायरस का मतलब है ऐसा विषाणु, इसे आप जीवाणु भोजी कह सकते हो क्या? बिल्कुल कह सकते हैं। नाम सुना है आपने, जीवाणु भोजी विषाणु, बैक्टीरियोफेज भी बोलते हैं। तो जीवाणु भोजी विषाणु के अंदर क्या पाया जाता है? आनुवंशिक पदार्थ दोस्तों, डीएनए पाया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे जो सही तथ्य है वो कौन सा है? जीवाणु भोजी। और जीवाणु भोजी अपना डीएनए किस में डालता है? बैक्टीरिया में। इसके बाद में अगले पॉइंट पे अगला जो आपका प्रश्न है दोस्तों, उस पे देखिएगा कौन सा करेक्ट होना चाहिए। अगला आपका प्रश्न है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन को बोलते हैं कायिक प्रजनन। और एपोमिक्सिस, एपोमिक्सिस को अपन क्या बोलते हैं? एपोमिक्सिस को असंग जनन बोलते हैं। दोनों में समानता क्या है? पहले तो मैं बता दूं दोनों हैं क्या। कायिक प्रजनन का मतलब तो होता है पौधे के कायिक भाग से नया पौधा बढ़ना, बराबर बात है। अब जब कायिक भाग से नया पौधा बनेगा तो उसमें तो युग्मक वगैरह बने नहीं, मिले नहीं, तो ये तो एक तरह का अलैंगिक जनन हुआ। और अलैंगिक जनन या कायिक जनन से जितनी भी संतान उत्पन्न होती है वो हमेशा जनकों के समान होती है, ठीक है। अब है असंग जनन। असंग जनन भी एक तरह का कायिक जनन है। क्यों? क्योंकि असंग जनन में भी जो नए जीव उत्पन्न होते हैं वो बिना युग्मकों के संलयन के होते हैं।
तो इन दोनों में समानता क्या हो गई? पहला पॉइंट देखो तो दोनों संतान पैदा करते हैं और माता पिता से अलग होते हैं। अरे दोनों में समानता पूछी है, ठीक है ना, तो फिर ये तो हो नहीं सकता। संतान तो दोनों में ही पैदा होगी, दोनों संतान पैदा करते हैं और माता पिता के समान होते हैं, बिल्कुल सही है। दूसरा पॉइंट सही होगा यहाँ पे। क्यों दूसरा सही भाई? क्योंकि दोनों ही अलैंगिक जनन की विधियाँ हैं और दोनों ही विधियों से उत्पन्न संतति माता पिता के क्या होगी? बिल्कुल क्लोन होगी, समान होगी, ठीक है। बाकी ये तो कुछ भी नहीं है। चलो अगले पॉइंट पे, ये जो अभी प्रश्न बता रहा हूँ दोस्तों, पांचवा प्रश्न है, ये अभी हाल ही में केबीसी के अंदर पूछा गया, एज it is यही प्रश्न जो कि 2016 के पेपर में आया और अभी कुछ ही दिन पहले 5 सितंबर को शायद शिक्षक दिवस पर जो केबीसी का कार्यक्रम आयोजित हुआ था उसमें ये प्रश्न आया था। प्रश्न ये था कि निम्नलिखित में से किसका जीवन चक्र सबसे लंबा होता है, बताइए देखें आप। अजगर, कछुआ, मगरमच्छ या हाथी? कौन सा आंसर सही होगा दोस्तों? अधिकांश बच्चों ने तो हाथी किया है, क्योंकि हाथी बड़े शरीर का होता है इसलिए बड़ा, इसका जीवन चक्र भी बड़ा होगा, ऐसा ही सोचते हैं। लेकिन याद रखना, सबसे अधिक जीवन चक्र अगर किसी का है तो वो होता है कछुए का, टॉर्टोइस। याद रखना आप, कछुए का जीवन चक्र सबसे अधिक लंबा होता है। अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला प्रश्न आप आंसर सोच लीजिए। नींद जगह चक्र यानी स्लीप वेक साइकिल, इसे आप हिंदी में इसने ठीक नहीं लिखा, मैंने पहले एक बार कह रखा है कि यहाँ जो हिंदी का अनुवाद है वो थोड़ा सही नहीं है, ठीक है ना, तो इंग्लिश को एक बार अच्छी तरह से पढ़ लेना। इसने ये कहा है कि सोने जागने का चक्र, इस प्रश्न को सही ढंग से पढ़ा जाए तो सोने जागने का चक्र जो है उसका नियमन कौन करता है? इसे दैनिक लय भी बोलते हैं, डेली रिदम। तो कौन करता है सोने जागने के चक्र का नियमन? थायरोक्सिन करता है क्या? नहीं। गोनेडोट्रोपिन हार्मोन करते हैं क्या? अरे भैया गोनेडोट्रोपिन कैसे करेंगे? गोनेडोट्रोपिन तो गोनेड पर काम करते हैं। गोनेड का मतलब जनद होता है। जनद में नर के पास कौन सा जनद है? वृषण, और मादा के पास अंडाशय। तो जो वृषण और अंडाशय पर काम करने वाले हार्मोन क्या कहलाते हैं? गोनेडोट्रोपिन। ये तो पीयूष ग्रंथि से स्रावित होंगे। थायरोक्सिन किससे स्रावित होता है? थायराइड से। तो फिर थायरोक्सिन का काम क्या है? तो थायरोक्सिन का काम है कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा के उपापचय का क्या करना? नियमन करना, ठीक है। अब ये रिलैक्सिन का क्या काम है फिर? रिलैक्सिन बच्चों, जब एक माता बच्चे को जन्म देती है तो उसकी जो प्यूबिस बोन होती है ना, उन प्यूबिस बोन को ढीला करती है, जिससे बच्चा आसानी से जनन मार्ग से जन्म लेता है, ठीक है। तो फिर पीछे बच्चा कौन? मेलेटोनिन। मेलेटोनिन हार्मोन जो है वो दैनिक लय का क्या करेगा? नियमन करेगा। अब आप कहोगे सर मेलेटोनिन हार्मोन का स्रावण किस ग्रंथि से होता है? पहले तो आपके आंसर का वेट कर रहा हूँ, आप बताओ देखें।
बताइए देखें दोस्तों, ये ग्रंथि नाम सुना होगा आपने, पीनियल ग्रंथि, तीसरा नेत्र कहते हैं इसे। पीनियल ग्रंथि के द्वारा मेलेटोनिन का क्या होता है? स्रावण। यह दैनिक लय का नियमन भी करती है और त्वचा के रंग का निर्धारण भी करती है। अब देखिए दोस्तों, एक मेलेटोनिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन का स्रावण होता है, मेलेटोनिन स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ये कौन स्रावित करती है? बताओ आप देखिए कमेंट बॉक्स में, कौन सी ग्रंथि स्रावित करती है। अगला जो प्रश्न है वो देखिए, निम्नलिखित गतिविधियों में आलू की आंखों के लिए उपयोगी होता है। तो देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। आलू की आंख तो नाम सुना होगा आपने, यानी आलू के ऊपर आपने कुछ विशेष प्रकार की संरचनाएं देखी होगी इस तरह से, ठीक है ना। और इन्हीं संरचनाओं से नए आलू का क्या होता है? निर्माण। इनसे कुछ विशेष तरह की कलिकाएं निकलती है। तो पौधा इन संरचनाओं से कौन सी क्रिया करता है बताओ देखें। उपापचय, रिप्रोडक्शन यानी जनन, वेजिटेटिव प्रोपेगेशन यानी कायिक जनन, या फिर श्वसन। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, याद रख लेना। इससे जो क्रिया होगी ना, गतिविधि पूछा इसने, तो गतिविधि कौन सी होगी? तो वो होगी श्वसन, ठीक है ना। अब देखिए दोस्तों, और ये आलू जो है ये पौधे का कौन सा भाग है? जड़ है, तना है कि पत्ती है? ये स्टेम है दोस्तों, तना है, ठीक है। तो अब अगले प्रश्न पे चलते हैं, आठवां प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस बार इस प्रश्न की मांग भी बढ़ गई थी अचानक। निम्न में से कौन सा विटामिन सी का स्रोत है? पहले तो विटामिन सी का रासायनिक नाम बताओ देखे कमेंट बॉक्स में, विटामिन सी का रासायनिक नाम जल्दी बताइएगा। और यहाँ ऑप्शन में देखो आंवला, ऑरेंज यानी संतरा, टमाटर और फिर शकरकंद। तो विटामिन सी किस में होती है? आंवला में तो होती है, संतरा में भी होती है, टमाटर और नींबू में भी थोड़ी मात्रा में होती है, ठीक है ना, लेकिन शकरकंद में नहीं होती। तो इसके लिए आंसर होगा डी। बताओ विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? एस्कॉर्बिक अम्ल। क्या नाम है? एस्कॉर्बिक अम्ल। और दोस्तों इस एस्कॉर्बिक अम्ल को सिट्रिक अम्ल भी बोलते हैं। और ये सिट्रिक अम्ल किस में होता है? आंवला में, नींबू में, संतरा में, ठीक है। चलो अगला जो प्रश्न है नौवां, उस पर आ रहे हैं हम। अगला जो दोस्तों प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखिए आप, निम्नलिखित में से कौन अंतःझिल्ली का प्रणाली का भाग है?
एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम का भाग अपने कोशिका में, जैसे अपने शरीर में हड्डियां हैं कि नहीं है, हड्डियों का ढांचा है ना, इसे कंकाल तंत्र बोल रहे हैं। इसी तरह से कोशिका के अंदर के कंकाल को क्या कहते हैं? एंडोमेम्ब्रेन सिस्टम या एंडोस्केलेटल सिस्टम। तो कौन बनाता है कोशिका का कंकाल? कोशिका का कंकाल राइबोसोम बनाता है क्या? नहीं। माइटोकॉन्ड्रिया? नहीं। तो कौन बनाता है? पहले तो मैं कोशिका अंगों के नाम ही बता देता हूँ। एक तो ई आर बनाती है, एक गोल्जी काय बनाता है, एक लाइसोसोम बनाता है, और एक ये एक नंबर पे लिखा हुआ है ही रिक्तिका। तो याद रख लेना, याद रख लेना प्यारे बच्चों, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ यही बात, किसी भी कोशिका का अंतः कंकाल तंत्र कौन बनाता है? रिक्तिका, ई आर, गोल्जी बॉडी और लाइसोसोम। अगली बार प्रश्न का प्रकार बदल सकता है दोस्तों। अब इसके बाद में अगला प्रश्न देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। निम्नलिखित जानवरों के बीच में एक अंडे देने वाला स्तनधारी कौन सा है? कई बार आपने चींटी खोर नाम सुना होगा, चींटी खोर, चींटी खोर, चींटी खाने वाला। भाई स्तनधारी नॉर्मली अंडे तो देते नहीं है कि नहीं, वो तो बच्चों को जन्म देते हैं और उनमें स्तन ग्रंथियां पाई जाती है। मानव भी एक तरह का स्तनधारी है, जितने भी पशु हैं वो भी स्तनधारी है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि भैया ऐसा कौन सा स्तनधारी है जो अंडा देता है? तो देखो आप इसके अंदर देखिएगा आप, छिपकली तो स्तनधारी है भी नहीं, है कि नहीं? तो देखो मगरमच्छ भी इस श्रेणी में नहीं आता, कछुए भी इस श्रेणी में नहीं आते, तो पीछे बचा कौन? अरे जब ये तीनों ही स्तनधारी नहीं है तो पीछे बचा कौन? कांटे द्वार चींटी भक्षक। अगर आपको नहीं भी मालूम है तो कम से कम ये भी एक तरीका अपना सकते हो कि भाई स्तनधारी कौन कौन नहीं है, पहले तो उनको गलत कर दो, ठीक है ना। तो कांटे द्वार चींटी भक्षक, इसे स्पाइनी एंट ईटर कहते हैं, चींटी खोर कहते हैं, इसे इकिडना बोलते हैं, ठीक है। चलो ये एक इस तरह का जीव होता है दोस्तों जिसके शरीर के ऊपर ऐसे रोम होते हैं, कांटे होते हैं। आप गूगल के ऊपर सर्च करना स्पाइनी एंट ईटर, आपको इसके इमेज मिल जाएंगे, ठीक है। अभी सर्च करना जैसे ये वीडियो पूरा हो जाए। इसके बाद में अगले प्रश्न पे चलते हैं। टोटल पंद्रह प्रश्न करेंगे अपन, तो चार प्रश्न और बच रहे हैं आपके पास। देखिए अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से नोटोकॉर्ड के संबंध में कौन सा सही बयान है? नोटोकॉर्ड जिनके अंदर पाई जाती है उन जीवों को क्या कहते हैं? कॉर्डेटा कहते हैं। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट है, मनुष्य में जीवन भर नोटोकॉर्ड पाई जाती है। क्या ये बात सही है क्या?
भैया नोटोकॉर्ड जीवन भर मानव में नहीं होती, ठीक है, सॉरी इसने क्या कहा है, मनुष्य मनुष्य में जीवन भर नोटोकॉर्ड अनुपस्थित होती है, ये गलत बात है, ठीक है ना। मानव के अंदर नोटोकॉर्ड उपस्थित तो होती है लेकिन जीवन भर नहीं रहती, तो जीवन भर नहीं रहती, थोड़े समय के लिए नोटोकॉर्ड और बाद में वो नोटोकॉर्ड प्रतिस्थापित हो जाती है और उसी नोटोकॉर्ड के स्थान पर हमारे रीढ़ की हड्डी बन जाती है, है कि नहीं। तो ये पॉइंट तो कहीं ना कहीं सही नहीं है। फिर अगला पॉइंट जो है देखिए, ये एम्फीऑक्सस में जीवन भर मौजूद नहीं होती, ये भी गलत बात हो गई। एम्फीऑक्सस में तो जीवन भर पाई जाती है ये, ठीक है। अगला है, ये न केवल वर्तमान एसिडियन में लार्वा की पूंछ में होती है, यानी एसिडियन लार्वा की पूंछ के अंदर प्रेजेंट होती है। It is not present only in larva tail in ascidian, तो ये भी बात रॉन्ग है भाई। इसके बाद में इसके बाद में एक ही पॉइंट बचा है आपका, ये वयस्क मेढक में एक कशेरुका स्तंभ की जगह होती है। इस पॉइंट को इंग्लिश में पढ़ो फिर पता चलेगा। It is replace by a vertebral column in adult frog. Replace by यानी स्थानांतरित कर देती है किसकी जगह, नोटो सॉरी जो है आपकी नोटोकॉर्ड रिप्लेस हो जाती है, किस में रिप्लेस होती है, वर्टिब्रल कॉलम में। अरे भैया वर्टिब्रल कॉलम को रीढ़ की हड्डी या कशेरुक दंड कहते हैं। तो यही नोटोकॉर्ड मानव में भी दोस्तों वर्टिब्रल कॉलम में रिप्लेस होती है। तो अगर ये ऑप्शन एक नंबर पे ऐसे होता तो मनुष्य में नोटोकॉर्ड जीवन भर नहीं पाई जाती क्योंकि यह वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाती है, तो फिर ये सही होता। मानव में भी ये वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाती है, मेंढक में भी ये वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाती है, है कि नहीं, ठीक है। इसके बाद में अगला प्रश्न है, अगला जो प्रश्न है आपका, ये आप खुद करिए देखें, बहुत ही आसान प्रश्न है ये तो वैसे भी। इसमें तो क्या आपको चुनाव करना है कि कौन सा ऑप्शन जो है वो असंगत है। पहला है ब्रायोफिल्म, पत्थर चट्टा बोलते हैं इसे हिंदी में। ब्रायोफिल्म में तो कलिका होती है, उससे कायिक जनन होता है, तो ये तो ऑप्शन सही है। रामबास, इसे अगेव कहते हैं, ठीक है, अगेव में बुलबुल पाई जाती है, ठीक है। फिर देखो डी ऑप्शन में वाटर हाइसिंथ, इसे जल कुंभी कहते हैं। जल कुंभी एक तरह की ऑफसेट है, यानी खरपतवार है, जलीय खरपतवार नाम सुना होगा ना, पानी पर इतनी ज़्यादा फैल गई, इसे बंगाल का आतंक भी कहते हैं जलकुंभी को, क्योंकि उनके जलाशयों पर इसने एक ऊपर स्तर बना दिया, अंदर प्रकाश गया नहीं, ठीक है, और इस वजह से अंदर के जीव नष्ट हो गए। लेकिन अगला पॉइंट देखो सी, पेनिसिलियम, और आगे लिख दिया धावक, ये गलत बात है। पेनिसिलियम तो प्यारे बच्चों एंटीबायोटिक होती है। पेनिसिलियम क्या होती है? एंटीबायोटिक। दुनिया में सबसे पहली एंटीबायोटिक कौन सी खोजी गई थी? पेनिसिलिन। और पेनिसिलिन को खोजने वाला कौन था?
अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, ठीक है ना। तो पेनिसिलियम नोटेटम एक तरह की कवक है और पेनिसिलियम नोटेटम कवक से पेनिसिलिन एंटीबायोटिक प्राप्त की गई थी, जो दुनिया की सबसे पहली एंटीबायोटिक थी। एंटीबायोटिक किसके विरुद्ध काम करती है? जीवाणुओं के विरुद्ध, बैक्टीरिया के विरुद्ध। तो अगर कोई बीमारी हो गई जीवाणु जनित तो उस रोगी को क्या दी जाएगी? एंटीबायोटिक दी जाएगी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा साथी कोशिका का कार्य है? सहकोशिका। अब पहली बात तो यह कि यह सहकोशिका है क्या? तो देखो भाई, पौधों के अंदर एक तो होता है जाइलम, दूसरा होता है फ्लोएम। जाइलम जल का परिवहन करता है, फ्लोएम भोजन का परिवहन करता है। फ्लोएम के चार घटक होते हैं। चार कौन से घटक होते हैं भाई? फ्लोएम का एक तो घटक होता है चालनी नलिका, दूसरा होता है सहकोशिका, फिर होता है एक फ्लोएम मृदुतक और फिर होता है फ्लोएम रेशे। तो ये फ्लोएम के कितने घटक हैं? चार घटक हैं। तो जाइलम के कौन से चार घटक हैं आप बता सकते हो? एक तो होती है जाइलम वाहिका, फिर जाइलम वाहिनिका, जाइलम मृदुतक और जाइलम रेशे। लास्ट वाले दोनों घटक जाइलम और फ्लोएम में सेम है। जाइलम किसका परिवहन करता है? जल का। फ्लोएम किसका परिवहन करता है? भोजन का। अब प्रश्न पे आते हैं। प्यारे बच्चों, चालनी नलिका एकमात्र ऐसी कोशिका है जिसमें केंद्रक नहीं होता, याद रख लेना। जैसे हमारे पास में आरबीसी में केंद्रक नहीं है, वैसे ही चालनी नलिका में भी क्या नहीं है? केंद्रक नहीं है। ठीक है, पूछा जा सकता है, ये कई बार पूछा गया प्रश्न। तो देखो, इसने कहा है निम्नलिखित में से कौन सा कार्य जो है साथी कोशिका का है। तो पहला पॉइंट क्या लिखा है इसने? ये जाइलम के लिए पानी उपलब्ध कराती है। अरे भैया, ये जाइलम का घटक ही नहीं है, ठीक है, तो फालतू की बात हो गई।
धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करो। कल बाकी प्रश्न सॉल्व करने वाले हैं तो सपोर्ट करें दोस्तों।